प्रश्चिन पाईलोट जी आवी रियाँचे ताथे साथे आपड़ा माजी केंद्रमंत्री तुशारवाई चोधरी पन आवी रियाँचे अने आपड़े बद्धाज तालियो पाड़ी अने स्वागत करिये पोट पोटानी जग्या स्थान लेवानू पोट पोट पोटानी उस्थान लेलियो गया वरस नूँ बजेट चौपन चो करोड नूँ हतू अना चालू वरस नूँ बजेट आ महाणगर पाली कमा तमें जे टेक्स बरोशो अनू अच्ठावन चो करोड नूँ बजेट तमें 22 शुरस ना जो पैस्या गणो तो हकीकत वो तमने को आचांदी ना पत्राना रोड थे गया होई अब भारती जन्ता पाल्ती ना साशको आचांदी ना पत्राना रोड करी शेक्या होई इट्टू तमें टेक्स बरोशो जारे अपना राज्यस सरकार नूएक परिपत् तमारा जित्पे जंत्री होई इस जंत्री ने आजारित वैरा लेवाना इस यारे कटार गाम नी जंत्री तार हे रहे अच्छे तेवीस अजार चालेस तमारू कटार गाम तम्हें वैरा भील घुरे रसंदुन, लोकेशन भाश नवा आख हो ए लोकेशन हाखो अब भारती आपार्थी जन्ता पार्टीनी सरकाइस पाश गैस तराह पंडिस बॉर्यां काञिआज का पाधिए पारती जन्ता पार्टी सरकार आथ काथ आज तमारा t Sådok मा्तल बीकवांते होगा सबन्क्राइन में तर मीचार निद्ञेइस भार्ति जन्ता पार्टी लोगने कि दू विकास समय करो पन गांडों करो लोकों नी जमीन घाय गया लोकों ना टेक्स ना पईसा घाय गया अने कि दू विकास करो शोने एनो बेजार सत्तर पसी इलेक्षन नी अटार तारिकनों रिजल्ट आउशे ने 24 तारिके तमने हिशाब आपचु का 22 स्वरस्त ने अंदर अब भार्ती जनता पालती है शेनो विकास करो आटलू काई जिर्मूशु जय हिन जय बारत आजे जैमने सांबढ़वा माटे आपणा यहां सो उपस्तित थया शिये एवा राजस्तान कॉंग्रेस कमिटी ना प्रमूख अने पूर्वक एंद्रियमंत्री बारत सरकार एवा सचिन पाईलोट जी के जिवो युवानों मा खुबज लोक चाहना तरावे शे खुबज दिरिक द्रश्टी थी अने एपण आपणी बच्चे आवी गया चे तो बदात तालेओना गडगडार थी आपणे सचिन पाईलोट जीनु स्वागत करिये अने एमनु स्वागत करवा माटे उँ कतारगाम विदान सबा सेवादलना प्रमुक हिम्मदबई पांडवने विननति करिश के सचिन पाईलोट जीनु स्वागत करे आ कतारगाम विदान सबा माथी कॉंग्रेस पाईटी ना जे दावेदारों छे एवाद चेतन बाई पाई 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 जीगनेश बाई मेवासा महेश बाई केवडिया रागोजी बाई गायक वाड़ी ने उँ मिननति करिश के जड़ती स्टेज उपर आवी अने सचिन जीनु स्वागत करे नरुदिन बाई शेख जेमनी आपने खुबज आतूरता पुर्वक राह जोई रही आता एवा सचिन पाई लोट जी ने हवे आपने सांबलवाना छे तो में बिन्ति करता हूँ सचिन पाई लोट जी को कि आज की सवाको प्रासंगीक उद्भोधन करे सचिन पाई लोट जी भारत सरकार में पूर मंत्री जार भाई मंच पर पस्तित सभी हमारे पार्टी के नितागर्ण इस सवा में मौझूद नौजवान दोस्तों आदरनी बुजर्गों माता और भेनों आप सभी जानते हैं कि तो रात में एक बार पुना चुनाव होगा आप लोग इस परदेश के पाँच साल के भविश्य का निरने करने जा रहे हों मैं जैपूर से चलके आपके बीच आज उपस्थित हुआ हूँ आप लोगों से निवेदन करने के लिए आगरे करने के लिए कि अपने वोट का अपने मत का बहुत सोच समझ कर हमको उप्योग करना है आज जो परिस्थिती बनी हैं गुजरात के अंदर आज जगा जगा नौजवान अलग-अलग समधाय के लोग किसानवर्ग के लोग अपने आपको ठगावा मैसूस क्यूं करते हैं बार-बार जनता ने वोट देकर सरकार कायम करी और सरकार की जिमेदारी बनती है कोई व्यक्ति हो, कोई दल हो, कोई नित्त, समधाय हो, सब लोगों से बैट पर उनकी समस्चाओं का निराज़ा एल सरकार को करनी चाहिए लागातार मुख्मंत्री बदले आनदी बेन जी को मुख्मंत्री बनाया, किनी कारण ने से बटा दिया, अभी रुपाने जी मुख्मंत्री है लेकिन चेहरा बदलने से सरकार नहीं बदलती है, सरकार वो ही है और इन पांथ सालों के अंदर, मैं हैसा मानता हूँ कि जो जो वादे भाज़पा ने किये थे लागातार सरकार में आने के बाद, और कोई कारण नहीं है पूरा भहुमत पार्लेमेंट में है, पूर्ण भहुमत की सरकार है, कोई सयोग इदलकाज, गुलेशन की सरकार नहीं है केंद की सरकार, राज की सरकार, एक तालमेल के साथ गुजरात की जंता की जो उम्मीद और एक्सपेक्टेशन थे उनको पूरा करने की कोशिश कर सकते थे लेकिन हकीकत कुछ और है पूरे देश भर में पचार किया जाता है कि गुजरात मॉडल ऐसा एक मॉडल बना है कि गुजरात में कोई दुख और परिशानी की कोई जगा नहीं है कि दो दिन से मैं दोरे पर हूँ मैं राजकोट में साकल आज में सूरत आया हूँ जहां भी हमने लोगों से मलाकात करी है छोटा दुकानदार हो धन्दा करने वाला हो वेबसाइट करने वाला हो नौजवान हो ये किसांसमाज के लोग हो सब लोगों को लगता है कि जो बड़े बड़े वादे किये गए थे आज उनको पूरा करने में नाकाम रही है भाजपा और नाकामी के साथ-साथ उन्होंने कोशिश भी नहीं करी क्योंकि ऐसा घमंड भाजपा के इंदर आ गया है कि कभी भी चुनाव होंगे सारा वोट तो हमारी जेव में है हमें लोगों को काम करने के जरूवत नहीं है और हमने कहा कि चुनाव हो तो उन मुद्दों पर हो जिन मुद्दों के लेकि आपने वादे किये थे कितना रोजगार आपने पैदा किया है बारतिय अंतर पाड़ी ने कहा था जो प्रिशक समाज है जो खेती करता है उसकी जो लागत आती है किसानी करने में खाद की, बीज की, बिजली की, पानी की, तेल की उस सारी लागत का डेड़ गुना उसका मुनाफिका समर्थन मूल हम लेकर आएंगे नोट बंदी करने के बाद काला धन इस देश समाप्थ हो जाएगा, प्रष्चाचार खतम हो जाएगा, आतंगवाद खतम हो जाएगा और ये बाते मैंने नहीं करी है, कि इनकी सरकार ने जब 8 नवंबर 2016 को नोट बंदी लागु करी थी, यहीं कहा था कि नोट बंदी होगी तो जाली नोट बंद हो जाएगे, अलगावबाद खतम हो जाएगा, नकसलवाद खतम हो जाएगा, आतंगवाद खतम हो जाएगा आज एक साल के बाद हमको इतना भी नहीं पता, कि जो नोट बैंकों में आया है वापिस, वो कितना है Reserve Bank of India ने आज तक नहीं बताया कि जो नोट बंद किये थे 500 और 1000 के नोट उनमें से कितने वापिस आ गए है कहते हैं उनके पास गिनने की मशीन नहीं है अब मशीन थेके पर लेकर आएंगे मशीन खरी देंगे फिर नोट की गिंती होगी क्योंकि भारते इंतर पार्टी की सरकारें जवाब देने में कत्राती है है हकीकत बताने में उनको दिक्कत होती है है आजस्टी का कानून बना रात के 12 वजे की संसद में बटन दबाया गया बहुत ब्रा जशन मनाया गया बड़े जिस्टी को जनम देने वाली पार्टी जो है वो कॉंग्रेस है हम जीएस्टी के पक्ष में हैं लेकिन यह जो जीएस्टी आज लागवा है देश में ये का हो रहे हैं 28% की परिकल्बना किसी नहीं करी थी दस साल तक GST पर चर्चा हुई हम भी GST थोप सकते थे लेकिन हमने सोचा कि लोगों को छोटे वेबसाय करने वाले लोगों को साथ लें उनकी सेहमती से समझोहता करकर चर्चा करकर हम लोग कोई कानून बनाएंगे साड़े तीन-चार साल से केन की सरकार भाजपा की है बेश गवर में किसान लगाता रात बहत्या कर रहा है किसी भी पेमाने बार आप देख लो किसान हो, नौजवान हो, आर्थिक विवस्ता हो, आतंकवाद हो, अलगावाद हो, हमारे देश की सरत की सुरक्षा की बात हो, हर जगे जहां पर हम पहले थे, उसे नीचे आए है, लेकिन ये कठोर सवाल पूछने के जमेदारी किसकी है, प्रमुख विपक्षिदल कॉंग्रे पार्टी है, हम लोग सवाल पूछत मांगते हैं, तो भारतियंदा पार्टी बोलती है कि जो हम से सवाल पूछता है, वो देश त्रोही है, वो राष्ट विरोधी है, बाजपा विरोधी होना, कोई राष्ट विरोधी होना तो नहीं है, मेरी नागरिक्ता, मेरी मिट्टी, मेरी भारत्मा के प्रती मेरी क्या भावना है इसका certificate मुझे किसी भाजपा के नेता से नहीं चाहिए लेकिन हम इतना जानना चाहते हैं कि गुजरात के अंदर जो लगातार पांच साल तक को शाशन हुआ है उसमें क्या जरुवत थी लाठी गोली चलाने की आप बैठके लोगों से बात करो तो सब समस्चाओं का समधान हो सकता है लेकिन साथियों अगर किसी का समधान ढूंडने का मन ही नहीं है वो इस गमन में बैठा है कि जाए कुछ हो आखरी में जब चुनाव होगा तो सब लोग रोपीट के भाजपा को दुबारा वोट डाल दें ऐसा होता नहीं है मैं अभी दिन में कहीं भाशान दे रहा था मैंने का जो जया होता है जहां पर रूटी पक्ती है बहुत देर तक अगर रोटी एक तरफ रहती है तो जल जाती ऊपर कच्चा रह जाता है आटा और नीचे जल जाती है इसलिए चपाती रोटी बनाने के टाइम उसको पलतना पड़ता है तबे के उपर अभी तवा को रोटी कप पलतने का टाइम आ गया है अब यह चुनाव कर रहे हैं 86% जो स्कूल और जो कॉलेज और यूनिवर्स्टी गुजरात में खोले हैं वो निजी लोगों ने खोले हैं चिकित्सा को निजी हाथ रहा चाहते हैं और विरोधियों पर आरोप लगा रहे हैं विपक्ष के तमाम दलों को निताओं को अलग-अलब बाटने के कोशिश की जा रही है मैं ऐसा मानता हूं कि राहूल गांदी जी ने जो दौरे किये हैं गुजरात के अंदर जन समाद किया है बाते करी हैं माशन दिये हैं उससे गवराठ है भाजपार पक्ष के अंदर भाजपार पार्टी के अंदर आज खलबलाठ है डर रहे है एक नर्वसनेस है जो पहले नहीं थी और एक अंडरकरन चल रहा है जो हवा हमको दिख रही है लोग बताते हैं बोलत हैं समझाते हैं लोग बदलाव चाहते हैं वह बदलाव तब संभव है जब सभी कौम के लोग सभी धर्म के लोग सभी जाती विरादरी के लोग नौजवान बुज़ुर्ग, महीला पुरुष गाम के लोग, शहर के लोग सब मिलकर एक मानस बनाए कि हमें अवसारी सत्ता परिवर्तन करना है और सता परिवर्तन होगा मैं राजस्तान से आता हूँ वहां पर्देश कॉंगर्स कमिटी का धक्ष हूँ मैं आपको इस मन से आश्वासन देकर जाता हूँ मेरी पार्टी के तरफ से कि 11 महिने के बाद राजस्तान में चुनाव होगा और और वहां कॉंगर्स की सरकार 100% बनने वाली है कोई इसको रोकेगा नहीं हम लोगों ने मेहनत करका लोगों का दिल जीता है और चुनाव में सातियों हार जीत होती रहती है लेकिन अपने सिधानतों से कभी समझाता हम लोगों ने नहीं किया एक सो तीस साल से इस कॉंग्रेस नुकसान भी हो लेकिन फिर भी हम लोगों ने वहीं किया जो देशित में था मैं हमेशा कहता हूं कि विक्ति और नेता से बड़ा संगठन और दल होता है लेकिन राजनितिक दलों से बड़ा हमारा राज और हमारा देश यह भावना हम सब राजनिताओं को रखनी चाहिए आजकल की राजनीत में विशे शुप से हमारी जो भारतिंदा पार्टी के दल के लोग हैं, वो एक नकरात्मक राजनीति के तक्राव के राजनीति हैं, कॉंग्रेस मुक्त गुजरात बनाना है, कॉंग्रेस मुक्त भारत बनाना है, ये दुश्वनी के राजनीति हमारे लोग नौजवान, हमारे देश का विकास, यह हमारी प्रास्मिक्ता है, तो यह आकरमन की राजनीती, विरोधी को खतम करने की राजनीती, यह राजनीती हमारी नौजवान जो पीड़ी है, उसके लिए बहुत अच्छे उधारन नहीं है, इसलिए हम लोग एक अच्छी सुच राज नहीं है, और गुजरात के अंदर सिर्फ बाजपा ने काम नहीं किया, सिर्फ इस पर अपना हमारा ध्यान नहीं है, हमारी पाटी की सरकार बनेगी, तो हम छोटे वैबारियों के लिए क्या करेंगे, अलग अलग समाज के लोग जो आज आंदोलन कर रहे हैं, उनकी भावना किया, के दैरे के अंदर कानूनी जमला पेनाकर हम उनकी मदद कैसे कर सकते हैं, किसान के लिए हम लोग क्या करेंगे, भीरोजगारों के लिए हम लोग कितना भत्ता देंगे, रि carro मावी करेंगे किसान लोगों की, यह सारे मुद्दे जो एक सकरात्म कराज़नीत का उधारन है वो जनता के बीच में ले जाकर हम जनता से अपील करेंगे और साथियों इस पजात अंत्र में जनता जनार्दन है नेता कोई भाशन दें कितना वाला विग्यापन छपा लें कोई भी जुमले दें कुछ भी अखमार में टेलिविजन में बोल दें अंत में जहां का बटन दबेगा उसी के सरकार बनेगे इसलिए आप सब लोग अपनी ताकत को पहचानों और एक एक वोट की कीमत है मैं समझता हूँ और मुझे कहने में कुछ संदे नहीं है पिशले कुछ चुनावों में शेहरी छेत्रों में कॉंग्रेस पार्टी का पदर्शन कुछ अच्छा नहीं रहा लेकिन आज जो माहौल देखा है मैंने और ये बात सिर्फ गुजरात में नहीं है ये बाद जैपूर में, जोदपूर में, उदैपूर में, दिल्ली में, हर्यान में हर जगे हम देख रहे है जिन उमीदों के साथ भारतिय इंता पार्टी को संपुन बहुमत दिया था आज लगातार हम देखते हैं कि वो बातें सिर्फ खोकली रह गई, जब नोट बंदी हुई थी तो ये कहा गया कि गरीब लोगों को कहा गया कि आपके हित का काम है जो लाइन में लोग खड़े हुए थे, अपना पैसा वापस लेने के लिए उनमें से कितरे लोग अमीर लोग थे सब गरीब अपके लोग खड़े हुए थे, एक सो चारिस लोगों की मौत हो गई और उस समय कहा गया कि 4 लाग करोड, 5 लाग करोड काला धन वापस सरकार के पास आएगा तो कुछ लोगों ने सोचा ये जो 15 लाग रुपे हमारे खाते में आने वाले थे हो सकता है भाजपा उसकी पहली किष्ट हमारे को मिल जाएगी लेकिन वो हुआ नहीं और वो होने माला भी नहीं है तो ये ऐसी हलकी बाते बोलकर लोगों का वोट लेकर सत्ता में आना असान है लेकिन जब राज का वजन कंदों पर होता है और आपकी कलम से आप लोगों के कल्यानकारी कानून नहीं बना सकते मुझे याद है कि भारते इंता पार्टी बहुत विरोध किया करती थी Foreign Direct Investment, FDI का विरोध करती थी सुदेशी की बात करती थी FDI जब रिटेल में आया था बहुत विरोध किया था अभी FDI रिटेल में भी आ गया है FDI डिफेंस में भी आ गया है और अमरीका के साथ जो हमने करार किया था न्यूक्लियर एग्रिमेंट 1,2,3 जो किया था इतना विरोध किया पारलेमेंट में गला फार फार के चिलाते थे रोज विरोध करते थे अभी जाके उसी अमरीका के राश्टपती को गले मिलने का मन करता है तो सत्ता में रहते हो तो अलग काम करते हो ये आधार जब हम आधार लेकर आये थे तो कोट में चलेगे बीजेपी ये आधार क्यों ला रहे है गरीमों का हनन होगा प्रैवेसी खतम हो जाएगी अभी सब काम आधार से करना चाहते है राशन किलेगा तो बटन दवाना पड़ से आधार से मिलेगा नरेका की योजना को बहुत बला बुरा कार शुरू में अभी नरेका की सब बढ़ाई करते हैं तो FDI हो अमरीका के साथ रिष्टे हो आधार कार्ड हो नरेका हो हर चीज पर पहले कुछ और स्टैंड था आज कुछ और स्टैंड है और बात बदलने में मैं हमको पढ़ता है मैं अगर आज कुछ बोलके जा रहा हूं और तीम महिने के बाद मुझे कुछ उल्टा बोलना पड़ेगा तो मेरे को बहुत मुछकिल होती है बोलने में और मैं सही बता रहा हूं मैं बोल भी नहीं पाता हूं को मैं बोल दिया तो बोल दिया payments नवारे